चलिए अब मैं एक ऐसे सवाल पर आता हूं जो शायद आपसे कई बार ऑफ द रिकॉर्ड पूछा गया होगा, लेकिन पहली बार ये ऑन रिकॉर्ड मैं पूछ रहा हूं आपसे। एक मई की रात, जगह थी Lucknow का इकाना स्टेडियम, आईपीएल मैच था Lucknow सुपर जायंट्स और आरसीबी का। उस मैच के बाद ऐसा क्या हुआ था कि उसकी चर्चा अभी तक और शायद कितने और महीनों तक होती रहेगी?
देखिए, मेरी क्रिकेट फील्ड में बहुत लड़ाइयाँ हुई हैं, ऐसा नहीं है कि पहले लड़ाइयाँ नहीं हुई हैं, लेकिन मैंने हमेशा उस लड़ाई को या आर्ग्यूमेंट को क्रिकेट फील्ड तक ही सीमित रखा है। दो लोगों के बीच में आर्ग्यूमेंट हुआ और वो क्रिकेट फील्ड तक ही रहना चाहिए, उसके बाहर नहीं जाना चाहिए। बहुत लोगों ने बहुत चीज़ें बोली, बहुत लोगों ने टीआरपी के लिए बहुत चीज़ें डिमांड भी करी कि आप इंटरव्यू कर लीजिए, आप क्लैरिफाई कर लीजिए। जो चीज़ दो व्यक्तियों के बीच में हुई है उसको क्लैरिफाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और वो क्रिकेट के फील्ड में हुई है, मैदान के बीच में हुई है, ऑफ द फील्ड नहीं हुई। शायद अगर ऑफ द फील्ड हुई होती या बाहर हुई होती तो उसको आप लड़ाई कहते हैं। हीट ऑफ द मोमेंट दो दो व्यक्ति अपनी टीम के लिए रिस्पेक्टिवली जीतना चाहते हैं और दोनों के पास राइट है जीतने का।
लेकिन अगर आप बताना चाहें हुआ क्या था उस रात?
देखिए, मैं सिर्फ इसको इतना एलाबोरेट करूंगा और इससे ज़्यादा नहीं करूंगा कि जो मैंने किया वो मैं इसको बिल्कुल एंडोर्स करता हूं, क्योंकि मैं उस व्यक्ति के लिए करा था जो उस मैच में बिल्कुल ठीक था। अगर मुझे लगता था कि नवीन उल हक ने कुछ गलत नहीं किया था तो वो मेरा फ़र्ज़ बनता था कि उस व्यक्ति के साथ खड़ा होना, और वो मैं आखिरी दम तक खड़ा होऊंगा, चाहे वो नवीन उल हक हो, चाहे यहाँ पर आप में से कोई भी होगा। अगर मुझे लगता है कि आप ठीक हो तो मैं आपके साथ खड़ा होऊंगा, और यही मुझे सिखाया गया है और ये मैं हमेशा करूँगा।
जी,
और इसी तरीके से मैं अपनी ज़िंदगी जीता हूँ। बहुत लोगों ने बहुत चीज़ें बोली कि नवीन उल हक को सपोर्ट कर रहे हैं, अपने प्लेयर को सपोर्ट नहीं कर रहे। कोई मेरा और दूसरे का प्लेयर नहीं था। अगर मेरी टीम का प्लेयर भी गलत होता है तो मैं उसके साथ कभी भी नहीं खड़ा होता। अगर वो मेरी, अगर मुझे लगता था कि वो ठीक थे तो मेरा पूरा फ़र्ज़ बनता था, बिल्कुल।
आपने एक स्टैंड लिया।
और मैं हमेशा अपनी ज़िंदगी इसी तरीके से जीता हूँ और जीता रहूँगा।
लेकिन लेकिन आज के दौर में लोग स्टैंड लेने से डरते हैं। और मैं एक सवाल आपसे ये पूछना चाहता हूं, और ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि इस पर बहुत सारी चर्चाएं हुई, बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ लिखा, बहुत सारे लोगों ने मीडिया में भी बहुत कुछ बोला। मैं डिटेलिंग में नहीं आऊंगा, लेकिन विराट कोहली और गौतम गंभीर का रिश्ता क्या है? क्योंकि इस रिश्ते में हमने मिठास भी बहुत देखी है एक टाइम पर। आपने अपना मैन ऑफ द मैच दे दिया था विराट कोहली को।
देखिए,
ये सही बात है, शायद आपको पता ना पता हो, लेकिन विराट कोहली को अपना man of the match Gautam Gambhir ने दिया था। लोग कह रहे देखा हुआ है हमने।
देखिए मैं नॉर्मली अपने रिश्ते एक्सप्लेन नहीं करता। ये सवाल मुझसे ना एम एस धोनी के लिए भी पूछा जाता था कि आपका और एम एस धोनी का क्या रिश्ता है। जो रिश्ता मेरा एम एस धोनी का है वही रिश्ता मेरा और विराट कोहली का है। मेरे को मेरी लड़ाई विराट कोहली या एम एस धोनी या एक्स वाई जेड किसी खिलाड़ी से पर्सनल नहीं है। लड़ाई सिर्फ मैदान के बीच की है। वो भी जीतना चाहते हैं और मैं भी जीतना चाहता हूँ, और वो लड़ाई मैदान तक ही रहनी चाहिए। मैं आज भी उन सारे खिलाड़ियों की इज्जत करता हूँ जिनके साथ मैं खेला हूँ, चाहे वो एक मैच खेले हों चाहे वो सौ मैच खेले हों, क्योंकि अपने देश के लिए एक मैच खेलना मुझे पता है कि कितनी मेहनत लगती है। जब आप अपने देश 140 करोड़ देशवासियों को रिप्रेजेंट करते हो तो उसका सम्मान, उसकी इज्जत करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं हर उस खिलाड़ी का सम्मान करता हूँ और करता रहूँगा जिन्होंने, जिनके साथ मैं खेला हूँ, जिन्होंने देश के लिए नाम रोशन किया है।
जी, आप दोनों ही महान खिलाड़ी हैं और मैं आपकी बात की रिस्पेक्ट करता हूं कि आपने बोला जो फील्ड पे हुआ मैं उसके ऊपर नहीं बोलूंगा, मैं उस बात की रिस्पेक्ट करता हूं। लेकिन आ, क्योंकि आ, अब मैं फील्ड की बात नहीं करता, ऑफ फील्ड की बात करता हूं। एक बात बताइए, आप लोग वर्ल्ड कप खेलते थे, युवराज सिंह, मोहम्मद कैफ, विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर, मतलब वो नाम जो कि भारतीय क्रिकेट के मतलब बुलंद सितारे हैं, गौतम गंभीर, मतलब तो कभी खाने को लेकर कोई चर्चा होती थी कि हमने सुना कि युवराज सिंह खाने का ऑर्डर अपने हिसाब से करते थे, मतलब कुछ अगर आप बताना चाहें तो।
नहीं नहीं, मैं भी बहुत 2007 में ये वीरेंद्र सहवाग ने ऑन रिकॉर्ड बोला है कि एक महीने हम साउथ अफ्रीका थे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए, और शायद एक महीने मैंने और सहवाग ने इकट्ठे लंच और डिनर किया था, और हमने एक ही ऑर्डर किया, सेम खाना।
एक महीना एक ही खाना।
अब वो जब भी मैंने रूम सर्विस ऑर्डर किया, मैंने एक ही खाना ऑर्डर किया, कॉर्न पालक और दाल मखनी, दैट्स इट. ये मैंने 20 दिन सेम लंच और डिनर किए, 20 दिन।
बीस दिन। तो बोर नहीं होते थे आप खा खा के?
मैं नहीं बोर होता था, वो बोर हो जाते थे।
वो तो वो बोलते नहीं थे कुछ और मंगवा दो भाई आज?
बोलते थे, लेकिन वो एक, क्योंकि मेरे को वो पसंद था इसलिए मैं मंगवाता था, क्योंकि वो मेरे रूम में ही आके खाते थे।
अच्छा, इसके अलावा इरफान पठान भी हैं, युवराज सिंह भी है, तो ज्यादा खाने का शौकीन कौन था, घूमने का शौकीन कौन था, पार्टी का शौकीन कौन था?
इरफान पट, इरफान पठान बहुत खाने के शौकीन, अभी भी शौकीन है। इनफैक्ट अब ज़्यादा शौकीन होंगे क्योंकि मैं उनके साथ कई बार कमेंट्री करता हूँ, तो वो कमेंट्री स्टूडियो में भी वो खाना मंगवाते हैं बाहर से, वो केक्स मंगवाते हैं, पेस्ट्री मंगवाते हैं, तो इरफान पठान को बहुत शौक है खाने का।
मैंने सुना है वो एक दिन बिरयानी खा रहे थे और क्रिकेट मैच था, बॉलिंग करनी थी, शायद सचिन तेंदुलकर ने उनको काफी घूर के देखा कि इतना तुम कैसे खा रहे हो।
नहीं, वो खा सकते थे और उसके बाद उसी तरीके से गेंदबाजी भी कर सकते थे।
जी चलिए आगे आ, आगे बढ़ते हैं। और पार्टी का शौकीन कौन था, वो सवाल का जवाब नहीं दिया आपने।
देखिए, मैं नहीं था,
था कौन वो बताइए।
युवराज युवराज सिंह था, हरभजन सिंह था, जहीर खान, बहुत बहुत खिलाड़ी है, ऐसे नहीं है कि एक दो, बट युवराज सिंह की उस तरीके की पर्सनालिटी थी, लेकिन कमाल के खिलाड़ी भी थे। युवराज सिंह मुझे लगता है हिंदुस्तान की क्रिकेट के फिर अगेन अंडररेटेड इसलिए कहूँगा क्योंकि मीडिया ने उतनी उनकी तारीफ नहीं करी जितनी बाकियों की करी। शायद दो वर्ल्ड कप अगर किसी ने जिताए हों वो युवराज सिंह थे। मुझे लगता है कि वाइट बॉल क्रिकेट के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज हिंदुस्तान की हिस्ट्री में अगर कोई हुए हैं तो वो युवराज सिंह हुए।
बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं। और एक और बात, क्योंकि युवराज सिंह की बात चली है तो दूर तक जाएगी, और युवराज सिंह को कैंसर हो गया था लेकिन वो तब भी खेलते रहे थे, इसलिए युवराज सिंह के लिए तालियां इस मंच से बनती है, क्योंकि कैंसर होने के बाद वो व्यक्ति खेलता रहा।
और मैंने मैं युवराज, मैंने युवराज सिंह के साथ अंडर 16 से लेके इंडिया तक खेला हूँ।
आपने आपने वो देखा होगा, खून की उल्टी आई थी उनको
अंडर 16 वो पंजाब के लिए खेलते थे, मैं दिल्ली के लिए खेलता था, वो अंडर 19 इकट्ठे खेले, फिर रणजी ट्रॉफी अगेंस्ट खेले। मैंने उससे ज़्यादा टैलेंटेड खिलाड़ी आज तक, मुझे नहीं पता आगे क्या होगा, आज तक अभी तक हिंदुस्तान में पैदा होता हुआ नहीं देखा। बहुत अनफॉर्चुनेट थे कि वो सौ टेस्ट मैच नहीं खेल पाए, क्योंकि वो उस एरा में खेला था जब वीरेंद्र सहवाग, मैं, राहुल, राहुल द्राविड़, सचिन तेंदुलकर, वीवीएस लक्ष्मण, सौरव, सौरव गांगुली थे और एम एस धोनी थे उस टेस्ट टीम में। युवराज सिंह को मिडिल ऑर्डर में उतनी जगह मिली नहीं, नहीं तो युवराज सिंह ऐसे खिलाड़ी थे कि शायद कितने ही रिकॉर्ड वो तोड़ते वो खुद नहीं जानते। और आपने जहाँ तक सवाल किया, मैंने वो देखा था किस तरीके से वो सफ़र कर रहे थे 2011 में, उसके बावजूद जिस तरीके की उनकी परफॉर्मेंस रही है।
वर्ल्ड कप में।
वो हमेशा ही कहते हैं कि मैंने वर्ल्ड कप जिताया, लेकिन मेरा मानना यह था कि हमारे को अगर वर्ल्ड तक, वर्ल्ड कप तक, फाइनल तक अगर कोई लेके आया, चाहे वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो या वो 2011 का वर्ल्ड कप हो, तो युवराज सिंह दोनों टूर्नामेंट में शायद मैन ऑफ द टूर्नामेंट थे वो। एग्जैक्टली मुझे पता नहीं, लेकिन फिर अनफॉर्चुनेट है कि हम बात करते हैं जब 2007 वर्ल्ड कप की तो किस युवराज सिंह का नाम नहीं लेते, हम 2011 की बात करते हैं वर्ल्ड कप की तो हम युवराज सिंह का नाम नहीं लेते।
जी जी जी,
क्यों नहीं लेते? ये सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ मार्केटिंग, पीआर और सिर्फ एक इंडिविजुअल को बाकियों से बड़ा दिखाना और बाकियों को छोटा दिखाना।
मार्केटिंग का खेल है,
तो अंडररेटेड कोई नहीं होता, अंडररेटेड सिर्फ पीआर और मार्केटिंग।
किसको बड़ा दिखाने का प्रयास होता है?
ये आपको भी पता है कि आप, आपको पता ही है कि 2007 और 11 वर्ल्ड कप किसने जिताया।
जी,
हम सबको बार-बार ये बोला गया, कोई एक इंडिविजुअल ने नहीं जिताया, पूरी टीम ने जिताया और पूरी टीम ही जिताती है। कोई बड़ा टूर्नामेंट एक व्यक्ति नहीं जिता पाता। अगर जिता पाता तो आज भारत शायद 5 या 10 वर्ल्ड कप जीत चुका होता।
एक बात तो ये भी कही जाती है, मैं आऊंगा इस विषय पर कि दो हजार उन्नीस सौ तिरासी में जो हम वर्ल्ड कप जीते उसमें कपिल देव और मोहिंदर अमरनाथ का बहुत बड़ा रोल था।
कितने लोग बात करते हैं मोहिंदर अमरनाथ की, आप बताइए।
नहीं, पर हम सब जानते हैं, हमने पढ़ा है।
आप जानते हैं, इनमें से एक भी व्यक्ति से पूछिए कि मोहिंदर अमरनाथ की आपने कितनी बार तस्वीर देखी है, मोहिंदर अमरनाथ जी की क्या परफॉर्मेंस थी वर्ल्ड कप फाइनल में? आपने सिर्फ ट्रॉफी, ट्रॉफी उठाते हुए देखा है ना कपिल देव जी को, और सेमीफाइनल में man of the match Mohinder Amarnath ji थे, फाइनल में man of the match Mohinder Amarnath ji थे।
कोई कुछ कहना चाहेगा? जी
आप में से किसी को पता है कि फाइनल में man of the match Mohinder Amarnath ji थे? ये प्रॉब्लम है क्योंकि आज तक सिर्फ एक ही तस्वीर दिखाई जाती है 1983 की कि कपिल देव जी वो ट्रॉफी उठा रहे हैं। मोहिंदर अमरनाथ जी की भी दिखा दीजिए, दोनों सेमीफाइनल और फाइनल में मैन ऑफ द मैच थे। ये
नहीं, आज इस माध्यम से हम तस्वीर भी दिखा रहे हैं मोहिंदर अमरनाथ और कपिल देव की। और मैं ऑन रिकॉर्ड कहना चाहता हूं, दो उन्नीस सौ तिरासी में कपिल देव और मोहिंदर नाथ थे, तो 2011 में सचिन तेंदुलकर और गौतम गंभीर थे और युवराज सिंह थे, ये लोग थे, सब थे मतलब।
नहीं, सब थे।
पर एक बड़ा रोल जिनका माना जाता है, कुछ क्रिकेटर्स विज्ञापन में पान मसाले की ऐड कर रहे हैं।
अपने रोल मॉडल बहुत सोच समझ के चुनना।
Let's see what happens. Ankit Tiwari bowling to Gautam Gambhir. What a shot, what a shot!